Welcome back everyone and इस एपिसोड में वैभव ग्लोबल लिमिटेड के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो इन लोग का जो एक्विजिशन है उसके बारे में बात करते हैं। इन्होंने एक्वायर किया है यहाँ पे बेसिकली आइडियल वर्ल्ड लिमिटेड को एंड uh, ये जीबीपी का मतलब है यहाँ पे ब्रिटिश पाउंड्स जो होते हैं, ब्रिटिश पाउंड स्टर्लिंग इसकी फुल फॉर्म है जीबीपी की। एंड यूके की एक कंपनी है उसको एक्वायर किया है एंड इन्होंने अपनी एक सब्सिडरी से ही खरीदा है, शॉप टीजेसी करके इन, इनकी एक सब्सिडरी है, उनसे इन्होंने फर्दर जो है आइडियल वर्ल्ड लिमिटेड को पूरे तरीके से अपने अंडर ले लिया है। तो मुझे लगता है वो एक अच्छा पॉइंट है, ये लोग अपना फुटप्रिंट जो है कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज कर रहे हैं। देखो इनके बिजनेस की अगर हम लोग बात करते हैं, ग्लोबल रिटेल स्पेस इन्होंने जो बेसिकली बनाया, ज्वेलरी हो गई, एसेसरीज हो गई, लाइफस्टाइल प्रोडक्ट हो गई, उसके अंदर बहुत ही अच्छा इन्होंने मार्केट बनाया। एंड अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं टू लार्जेस्ट इकोनॉमीज को ये लोग बेसिकली केटर करते हैं, US and UK. And products जैसा हम लोग बात कर रहे थे, ज्वेलरी, एसेसरीज, लाइफस्टाइल प्रोडक्ट, इसके अलावा और भी काफी सारे प्रोडक्ट्स हैं। मार्केट कैप यहाँ पे सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का है। स्टॉक का भी अभी वापस से थोड़ा सा हमें 55 के एंड पे नजर आ रहा है। डेट टू इक्विटी अगर आप देखोगे 0.15 पे है। सेल्स ग्रोथ 11% है, आरओई 9%, आरओसी 11%। और स्पेशली इन बिजनेसेस के अंदर बहुत ज़्यादा मार्जिन कंपनी नहीं एंजॉय करती है, लोअर बैंड पे ही मार्जिन रहता है, तो मुझे लगता है वो एक फैक्टर आपको कंसिडर करना चाहिए। 2600 करोड़ के सेल्स यहाँ पे हमें देखने को मिले थे मार्च 2023 में, आ, मतलब फाइनेंशियल ईयर 23 की बात कर रहे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 77% के आसपास रहा एंड नेट प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो 105 करोड़ रहा। देखो लास्ट थ्री इयर्स के केस में अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा कि नेट प्रॉफिट काफ़ी कम है एंड एक्चुअली में ये फैक्ट भी है, अगर आप 2018 में भी देखोगे तो 112 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, तो बॉटम लाइन कैचअप नहीं करी है उस हिसाब से अगर हम लोग देखें, uh, वो एक फैक्टर रहा है। साथ ही में सेल्स तो ठीक थी कंपनी की, 2022 में 2750 करोड़ के सेल्स थे, 2700 करोड़ के आसपास यहाँ पे थी, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के एक एंड पे प्रॉब्लम रही, अदर इनकम का कंपोनेंट कम था, इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, तो वो कुछ फैक्टर्स थे जो मुझे लगता है यहाँ पे आपको कंसिडर करना चाहिए। देखो सेल्स आ रहे हैं कंपनी के, 2020-21 के पीरियड में ग्रो भी करे एंड 23 में समझ में आता है कि यूएस यूके के अंदर रिसेशनरी एनवायरनमेंट था, बट सेल्स स्टेबल रहे, वो एक अच्छा पॉइंट है। बट अगेन जैसा हम लोग बात कर रहे थे, मार्जिन यहाँ नहीं मिल रहे हैं एंड इस कंपनी के मार्जिन जो हैं थोड़े से <clears throat> कम होते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि एक प्रॉब्लम वाला पॉइंट है। बट हमें ऐसा लगता है पर्सनली कि एक बार क्वार्टर फोर आ जाता है, एक बार रेट कट्स आ जाते हैं, रेट कट्स इंट्रोड्यूस होंगे मार्केट में, तो इन कंपनीज के मार्जिन हमें इंक्रीज होते हुए नजर आ सकते हैं, स्पेशली because ये कंपनीज जो है मैक्सिमम रेवेन्यू एक्सपोर्ट से ड्राइव कर रही है, तो वो एक फैक्टर आपको देखना चाहिए। एक सौ पचासी करोड़ के बोरिंग्स है जिसमें शॉर्ट टर्म बोरिंग्स का कंपोनेंट ज़्यादा है एंड कॉन्टिन्यूसली डेट बढ़ाया गया है 2020 के बाद से। अगर आप देखोगे और 64 करोड़ से बढ़ के यहाँ पे 115 करोड़ तक का डेट हमें देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली साठ करोड़ का डेट यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट फिफ्टी करोड़ का डेट यहाँ पे ऑलमोस्ट ऐड हुआ हुआ है। <coughs> तो वो एक हाँ देखिए कंपनी ने शॉर्ट टर्म बोरिंग्स का जो कंपोनेंट है वो थोड़ा सा तेजी से बढ़ाया है, 64 करोड़ से 115 करोड़ के बोरिंग्स, तो लगभग 50 करोड़ के बोरिंग्स जो है लास्ट फाइव इयर्स के अंदर ऐड किए है। एंड इससे पहले अगर आप देखेंगे तो ऐसी कोई खास बोरिंग्स थी नहीं, तो वो एक फैक्टर है कि मैनेजमेंट डेट को किस तरीके से देखते हैं एंड किस तरीके से आगे इसको यूज करते हैं, क्योंकि डेट काफी सारी कंपनीज में प्रॉब्लमेटिक भी बन सकता है, तो वो एक फैक्टर देखने वाला है यहाँ पे। बस F I Is and D I S के पास में स्टेक ऑलमोस्ट सिमिलर है, मतलब डी I S ने जो स्टेक कम किया वो एफ I S के पास में आ गया, तो ऐसा कोई मेजर स्टेक चेंज है नहीं। एंड पब्लिक के पास में थोड़ा सा स्टेक कम हुआ है, which always a good thing. And seventh of November twenty twenty three last डेढ़ रुपए का डिविडेंड हमें कंपनी के द्वारा देखने को मिला था। आइए चार्ट्स पे थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं वैभव ग्लोबल के अराउंड। देखिए डेली टाइम फ्रेम अगर हम लोग देखेंगे तो इस सपोर्ट लेवल के ऊपर जब तक स्टॉक है वो एक अच्छा ही फैक्टर है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए एंड शेयर होल्डर्स के लिए। बट अभी नजर में ऐसा आ रहा है कि 50 ई एम ए तो देखो ब्रेक हो गया ऑलरेडी, एंड आज कोशिश भी करी थी 50 ई एम ए ब्रेक हो जाए, बट ऐसा हो नहीं पाया। तो चांसेस आर कि यहाँ पे 200 ई एम ए के लेवल तक भी स्टॉक हमें हेड होता हुआ नजर आ सकता है। एंड 200 ई एम ए का लेवल जो है वो थ्री एट्टी रुपीज के आसपास में है। इसके नीचे अगर स्टॉक हेड डाउन करता है तो एक सपोर्ट बैंड यहाँ पे है थ्री सिक्सटी फाइव से थ्री फिफ्टी के बीच में, तो ये रीजन क्रिटिकल रहने वाला है अगर यहाँ से स्टॉक डाउन साइड पे आता है। देखो आपको समझना ये है कि अगर आप करंट लेवल्स पे पोजीशन बनाना चाह रहे हो तो आपका विजन थोड़ा सा लॉन्गर टर्म के लिए रहना चाहिए। फिर आपको बहुत सारे फैक्टर्स को भी देखना पड़ेगा कि जैसे मार्केट की जो वैल्यूएशन है इस टाइम पे, उन सारी चीज़ों को मतलब कंसिडरेशन फैक्टर्स यहाँ पे आपके पास काफ़ी सारे होंगे अगर आप करंट लेवल पे पोजीशन बना रहे हो। अगर आप थोड़ा सा रुक के पोजीशन बनाओगे तो थिंग्स विल बी डिफरेंट। तो मुझे लगता है आपको उसको वैसे करके देखना चाहिए करंट लेवल्स पे। बट दैट्स इट, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको पसंद आया तो, and I will see you guys in the next episode.